एक बार फुरह थाई हैं बहुत अच्छा सांचालन करना है तो एक बार उनकी लिए तालियां बजाद कीजिए एक शेर समास्थ प्रमाहिर का कि आसमा में जंग का ऐलान करवा दो कि मेरा चांद आफ़ाव की गिरफ्त में है कि एक पुरानी जख्म कुरेदी गई नाकूनों से ताबे ताव रहीम अगर भॉखलाया वहत वह कहता भी तो किस्ते कहता बाते को तले जानी जोर रख और खुशी से रोया भॉख अब यह पता देखेगा कि गदल के दो शेर और मेरा दिवानापन पूचे पूचे अबन तुम को सुनाया जाएगा और मुद्दतों से पगत तेरी मेरी नरासी की कि अबना तुम्हे कोई आइनाय और अशार दिखाया जाएगा और मुद्दतों समात परवाइएगा कि वो कहा है वो वही है वही रहने दो इश्क और सखन की आड में मुझे रहने दो मुझे पजीहत से खुद को पा लिया तुम्हेने यह जहां भी बसकी कब्र में गड़ा रहा रहने दो इसे आफेक रहा जो और एक मतलाव एक शयर दिखेगा कि गिल्द coma घुटां का वंग परमाय आ ऐगा सूखे लखेन प्यासा दिल है कि तुम फिरसे आरही हो त्याकि तुम जिश्क परमा रही हो गया अंदर ही अंदर कितना हल्कान हो गया हूँ मैं कि तुम आते जाते लोगों से मेरा पता पूच रही हो गया कि दाथ मेरी चरागों तले कटने लगी है तीरे तीरे से कि दाथ मेरी चरागों तले कटने लगी है तीरे तीरे से कि तुम उक्ता सुरज लिए मेरी पाहों में समा रही हो गया अलश्यर दिखेगा कि अरे सुनो इन फिजाओं में इतनी नहीं क्यों महसूस हो रही कि अरे सुनो इन फिजाओं में इतनी नहीं क्यों महसूस हो रही लगता है अश्यर को इन शहीदे आजाद हुआ है कि असना मता सुनीगा कि एक शहर है कि एक शहर है बनारज जहां अमन को चैन भी दे विला और तुम मेरे की शहर में नहीं गुंखों पी जा रही हो गया एक मतार एक शहर है कि वस्त की शाम में तेरा जाना हो गया वहशत रही शहरत में इजापा हो गया मेरी शरफ में आये कुछ लोग यहां वहां और मैं आफ़ताद की महितल में ही खाथ हो गया शुपिया